नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे साथ यानी रेशमा कौर के साथ और आप देख रहे हैं current news. उपचुनाव से पहले मध्य प्रदेश की राजनीति में उथल पुथल का सिलसिला जारी है। कांग्रेस को एक और बड़ा झटका लगा। मांधाता विधानसभा से कांग्रेस विधायक नारायण पटेल ने इस्तीफा दे दिया है। नारायण पटेल ने अपना इस्तीफा प्रोटेम स्पीकर रामेश्वर शर्मा को सौंपा है और शर्मा ने इस्तीफा स्वीकार भी कर लिया है। वहीं पटेल बीजेपी में शामिल हो गए हैं। पटेल के इस्तीफे के बाद अब सत्ताईस सीटों पर उपचुनाव की स्थिति बन गई है और अब कांग्रेस के पास सिर्फ नवासी विधायक बचे हैं। विधायक के इस्तीफे के बाद कांग्रेस में हड़कंप मच गई है। वहीं सुबह से ही मीडिया में खबरें थी कि निर्माण से कांग्रेस के दो विधायक रात से गायब हैं, उनका फोन भी स्विच ऑफ आ रहा है। कांग्रेस नेता लगातार उन विधायकों से संपर्क साधने की कोशिश में लगे हुए थे, लेकिन कोई संपर्क नहीं हो पा रहा था। ऐसे में पटेल के इस्तीफे ने कांग्रेस को बहुत बड़ा झटका दिया है। वहीं मीडिया में कई दिनों से चार पांच कांग्रेस विधायकों के बीजेपी में संपर्क में होने की खबरें सामने आ रही थी। अब कुछ दिन से प्रदेश की राजनीति में ये हलचल थी कि कांग्रेस के पांच विधायक बड़ा झटका दे सकते हैं। इनके भाजपा में शामिल होने का दावा किया जा रहा है। इनमें बुंदेलखंड से चार और महाकौशल से एक विधायक भाजपा के संपर्क में होने की खबरें हैं। ऐसे में नारायण पटेल के इस्तीफे ने सियासी गलियारों में हलचल मचा दी है। इससे पहले हाल ही में कांग्रेस के दो विधायकों नेपानगर से सुमित्रा देवी और बड़ा मलहरा से प्रद्युमन सिंह लोधी ने इस्तीफा दिया था और बीजेपी में शामिल हो गए थे। इसके बाद आनन फानन में कांग्रेस के पीसीसी चीफ कमलनाथ ने विधायक दल की बैठक बुलाई थी, जिसमें नब्बे में से केवल साठ पैंसठ विधायक ही पहुंचे थे और फिर बैठक के दूसरे दिन ही पिछौर से कांग्रेस विधायक के पी सिंह गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा से मिलने उनके बंगले पहुंच गए थे। इसके बाद से ही कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे कि और विधायक भी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। आज दोपहर में ही कांग्रेस ने सिंधिया की गढ़ में सेंध लगाई थी। कांग्रेस के बीजेपी को बड़ा झटका देते हुए गुना के दिग्गज नेता और पूर्व मंत्री के एल अग्रवाल को पार्टी में शामिल कर लिया था। के एल ने अपने चार सौ समर्थकों के साथ पीसीसी चीफ कमलनाथ के नेतृत्व में शामिल हुए थे और शाम होने से पहले ही बीजेपी ने इनका बदला लेते हुए एक विधायक तोड़ लिया और अपनी पार्टी में शामिल कर लिया। एक के बाद एक विधायकों के इस्तीफे के बाद अब कांग्रेस में संगठन पर सवाल खड़े हो रहे हैं। हालांकि वरिष्ठ विधायक गोविंद सिंह इस बात को लेकर खुलकर मीडिया में बयान दे चुके हैं।
आपको बता दें कि हाल ही में मुरैना की वर्चुअल रैली में कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए कैबिनेट मंत्री एदल सिंह ने बड़ा दावा करते हुए कहा था कि उपचुनाव से पहले अभी भी उनके संपर्क में पंद्रह ऐसे कांग्रेसी विधायक हैं जो बीजेपी में शामिल होने की ख्वाहिश रखते हैं। इसके साथ ही एदल सिंह ने यह भी कहा था कि अगर बीजेपी कान एकदम से कोई संदेश दे तो पंद्रह के पंद्रह कांग्रेसी एमएलए को बीजेपी में शामिल करा सकते हैं। इस घटनाक्रम को उसी से जोड़कर अब देखा जा रहा है। ये सबसे बड़ी खबर आ रही है जो कांग्रेस को झटका दे रही है।